नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। आज हम बात करने जा रहे हैं IndusInd Bank के बारे में। हम आपको बताएंगे कि 19 अगस्त यानी कल आपको इस काउंटर में क्या करना है। ध्यान देके सुनिए, ये बस 19 अगस्त के लिए है, कल के लिए। इसके बाद आपको स्ट्रैटेजी अप्लाई नहीं करनी है। तो चलिए पहले जानते हैं आज IndusInd Bank में क्या हुआ। अगर आप देखो कि IndusInd Bank आज 1.43% के साथ सात रुपये पैंतीस पैसे के साथ 520.50 पे क्लोजिंग दी है। ओपन हुआ था देखिए 512.45 पे, लो गया 506.50। ये लो ध्यान में रखिए, ये हम आपको बोले थे कि ये आपका क्रूशियल लेवल है, इसके नीचे जा सकता है तो बियरिशनेस देखने को मिल सकता है, लेकिन वैसा नहीं हुआ। हाई देखिए गया 524.60 तक। तो इसी को हम बेस करके आगे बताएंगे आपको 19 अगस्त मतलब कल आपको IndusInd Bank के काउंटर में क्या करना है, कौन से लेवल पे ट्रेड करना है, कहाँ पे बाय करें, कहाँ पे सेल करें, पैसा कैसे कमा सकते हैं। तो चलिए चलते हैं वीडियो में आगे बढ़ते हैं और इसके लेवल्स के बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ पे ये मैं ड्राइंग क्लियर करता हूँ। तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो, अगर मैं लाइन ड्रॉ करूँ तो आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो, यहाँ पे एक ट्रेंड जैसा बन चुका है और इसका कल का जो हाई था आज इसका कैंडल का बॉडी का लो उतना ही बन चुका है। तो चलिए मैं इसको डार्क कर दूं तो इससे आपको क्लियरली पता चलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अच्छा खासा एक सपोर्ट सा जोन जैसा यहाँ पे बन चुका है। तो ये लेवल कौन सा है, देखिए ये लेवल है आपका, यहाँ पे अगर मैं हाईलाइट करूँ 512 के आसपास ये लेवल बन चुका है। ठीक है, तो हमें पता चल गया हमारा जो सपोर्ट बेस है वो चेंज होके 512 आ गया है, यहाँ पे सपोर्ट है। तो चलिए देखते हैं इसका अपर लेवल क्या है। अपर लेवल देखिए, अगर मैं हाईलाइट करूँ वापस, यहाँ पे देखिए अपर लेवल इनका बन के आ रहा है 520 के आसपास इसका अपर लेवल बन के आ रहा है। ठीक है, 520.50। तो वो भी चलिए हम लिख लेते हैं, 520 हमारा अपर लेवल आ रहा है। तो इसी के अंदर हमें ट्रेडिंग का रेंज कल के लिए पता करना है। तो चलिए मैं इसको चेंज करता हूँ, 15 मिनट्स का चार्ट लगाता हूँ, उससे हमें क्लियरली आइडिया आएगा आज क्या हुआ था और कल हमें मार्केट के टाइम पे क्या करना है। तो देखिए आपके साथ सामने मैंने ओपन करके रखा हुआ है 15 मिनट्स का चार्ट। इनिशियली यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो, इसको मैं छोटा करता हूँ। देखिए मार्केट आज ओपन हुआ, ओपन होते ही इसमें थोड़ी सी गिरावट देखने को मिली और ये आपका जो क्रिटिकल लेवल है 506 हम आपको बताए थे वो उसके आसपास चला गया, लेकिन उसको ब्रेक नहीं किया। उसके बाद देखिए थोड़ी सी कंसोलिडेशन देखने को मिली, फिर से प्राइस में करेक्शन आया, लेकिन फिर से ये 506 के लेवल के ऊपर ही ट्रेड करता रहा। आखिर के टाइम पे मार्केट बंद होने से 2 घंटे पहले देखिए जबरदस्त बढ़ोतरी यहाँ पे देखने को मिली और ये बढ़ के पूरा ऊपर चला गया।
तो चलिए मैं ड्राइंग क्लियर कर दूं। और यहाँ पे अगर मैं लाइन जो ड्रॉ करा हुआ है वो अगर आप देख सकते हो, यहाँ पे एक अच्छा खासा, चलिए मैं लाइन नीचे करता हूँ तो आपको क्लियर पता चलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे एक अच्छा खासा मिडिल जोन जैसा बन चुका है, ठीक है। इसको मैं डिलीट करता हूँ, नया लाइन ड्रॉ करता हूँ तो इससे आपको और भी आसानी होगी समझने में। तो यहाँ पे देखिए एक मिडिल लाइन जैसा यहाँ पे बन चुका है, मिडिल लेवल जैसा 512 के आसपास यहाँ पे बन चुका है, ठीक है। बहुत सारे कैंडल देखिए 512 के जैसे ही मार्केट ओपन हुआ 512 के नीचे बहुत सारे कैंडल बने। ऑलमोस्ट दो बजे तक मार्केट 512 के नीचे ट्रेड करता रहा। उसके बाद देखिए उछाल आया 512 को जैसे ही क्रॉस किया उसके बाद देखिए जबरदस्त उछाल आया और चला गया 524 तक चला गया था, लेकिन वो अपने आप को वहां तक सस्टेन नहीं कर पाया, 520 के आसपास अपने आप को सस्टेन नहीं कर पाया और फिर वापस गिर के आपका बंद हुआ 520 पे आके बंद हुआ, ठीक है। तो क्रिटिकल लेवल में फिर से बोल रहा हूँ 512 क्रिटिकल लेवल है। तो चलिए इसी के आसपास पहले शॉर्ट सेलिंग का जान लेते हैं। और देखिए जो सेकेंड हाफ में जो बढ़ोतरी देखने को मिली वो वॉल्यूम के साथ यहाँ पे आप देख सकते हो बढ़ोतरी देखने को मिली, ठीक है। तो चलिए पहले जान लेते हैं शॉर्ट सेलिंग का क्या करना है। मैं ड्राइंग क्लियर करता हूँ, लिख लेता हूँ यहाँ पे। देखिए शॉर्ट सेलिंग अगर आपको करनी है, देखिए 512 के आसपास अच्छी खासी पोजीशंस बन रही है। 512 के अगर आप इससे नीचे स्टॉक जाता है तो आप शॉर्ट सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 508, 508 और उसके बाद दूसरा टारगेट रहेगा 507। हम बार बार बोलते हैं intraday में वन परसेंट अगर आपको प्रॉफिट मिले काफी अच्छा है, ज्यादा लालच बुरी बात। इसीलिए 512 के नीचे जाता है तो 508 आपका टारगेट रहेगा और फिर 507, और इसको आप सेव कर सकते हो 509 फर्स्ट टारगेट रख सकते हो और उसके बाद 507 दूसरा टारगेट रख सकते हो। अगर स्टॉक ऊपर जाता है, शॉर्ट सेल के पोजीशन नहीं बनते हैं, अगर स्टॉक ऊपर जाता है तो उसके हिसाब से आपको क्या ना क्या करना है। देखिए हम आपको जैसे बोले 520 के आसपास यहाँ पे अच्छा खासा एक जोन बन चुका है। देखिए कुछ कैंडल, दो कैंडल आखिर के ऊपर बने, फिर सस्टेन नहीं कर पाया, नीचे गिर गया। तो इसीलिए अगर 520 के ऊपर स्टॉक कल ट्रेड करता है, ठीक है, 520 के ऊपर स्टेक करता है, 522 को क्रॉस करके ऊपर जाता है तो आप इस पे फ्रेश बाय का पोजीशन बना सकते हो। फ्रेश बाय का पोजीशन बनाइए, 522 से ऊपर गया तो इमीडिएट टारगेट रहेगा आपका 525, तीन रुपए का मुनाफा मिलेगा। और अगर 525 के ऊपर सस्टेन करता है तो आप दूसरा टारगेट रख सकते हो 527, ये आपका इमीडिएट टारगेट रहेगा, ठीक है।
फिर से बोल दूं, 522 पे आप बाय इनिशिएट कर सकते हो। अगर ऊपर जाता है तो 525 आपका पहला टारगेट रहेगा, दूसरा टारगेट रहेगा 527 और ये 522 के ऊपर सस्टेन करना चाहिए। तो देखिए हमें लगता है कि देखिए आज अगर आप मार्केट का इंडेक्स देखोगे तो निफ्टी 50 का जो बैंकेक्स है, बैंक निफ्टी है, वो बहुत ही तेजी था। बहुत सारे बैंक रिलेटेड कंपनी ऊपर गए, बैंक निफ्टी में अच्छी खासी तेजी देखने को मिली। तो इसी के चलते IndusInd Bank में अच्छी खासी 1% की बढ़ोतरी देखने को मिली। अगर कल ये सस्टेन करता है तो इसी लेवल पे आपको ट्रेड करना है। इसी के साथ हम ये वीडियो समाप्त करना चाहेंगे, लेकिन वीडियो समाप्त करने से पहले हम फिर से आपको याद दिला दें, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.